प्रूप का इन्धन जो आप कार में भरते हैं उसमें से 65 रुपे बरबाद होता है याने आपको आपके 100 रुपे में से 35 रुपे का ही लाब मिल पाता है तो आपके 65 रुपे कहां बरबाद होते हैं? इन 65 रुपियों में से 15 रुपए गर्चन में बरबाद होते हैं करीबं 35 रुपए इंधन के अधूरे ज्वलन के कारण बरबाद होते हैं और बचे 15 रुपए अन्य कारणों से बरबाद होते हैं पेश है NanoMax Far Infrared Waste और Nano Technology से बना एक विश्वसनी अउतपार NanoMax Radiator Additive के रूप में उपियोग में लाया जाता है जिससे की इंधन में बचत एवं इंजिन की हौंस तावर में वृद्धी होती है NanoMax को जानने के पूर हम इंजिन प्रणाली को समझते हैं इंजिन की शक्ती का स्त्रोथ असल में ताप उर्जा है जो की इंधन में स्थित रासायनिक उर्जा के ज्वलन से पैदा होती है इस ताप उर्जा का कुछ प्रतिशत इंजिन में स्थित इस्तन को नीचे की और दबाने में उपियोग में लाया जाता है जिससे की इंजिन में शक्ती का संचारण होता है कुछ प्रतिशत ताप उर्जा निकास गैस के माध्यम से निकास बॉल्ब से बाहर निकल जाती है उर्वरित ताप उर्जा इंजिन स्था आउशोशित करता है जिससे उसके तापमान में व्रिद्धी होती है इस बड़े होए तापमान को ठंडा करने के लिए वाहन में एक कूलिंग प्रनाली होती है किसी भी वाहन के कूलिंग प्रनाली के कुछ मुक्य घटक होते हैं जैसे की रेडियेटर, फैन, वाटर पाम, कूलन्ट रिजरवायर कूलन्ट इंजिन के तापमान को आवशोशित करके उसे साधारन चलन सीमा के अंदर रखने का काम करता है जब इंजिन शुरू किया जाता है तो उसमें स्थित वाटर पाम्प, कूलन्ट को निचले रेडियेटर टैंक से इंजिन सिलेंडर के इर्द गिर्द बनी जगह जिसे कूलिंग जैकेट भी कहा जाता है उस पे फैंकना शुरू कर देता है अब हम जानते हैं कि नैनो मैक्स कैसे काम करता है नैनो मैक्स रेडियेटर में डाला जाता है नैनो मैक्स के कणों से फार इंफ्रारेड रेज इंजिन के आर पार जाती है फार इंफ्रारेड रेज इंजिन में हो रहे ज्वलन को सुचारू करने में मदद करती है और फार इंफ्रारेड रेज इंधन के बड़े बड़े कणों को छोटा छोटा करती है जिससे इंधन पूरी तरह से जलता है और अधिक उर्जा तथा कम धुआ पैदा होता है Nano Max इंजिन सिलिंडर में बहतर ज्वलनशीलता पैदा करता है जिससे अनेक लाब हैं जैसे की 8 से 30 प्रतिशत इंधन की बचत, 10 से 30 प्रतिशत बहतर शक्ती, 30 से 25 प्रतिशत दुए की कमी, 10 से 25 प्रतिशत शोर तथा कमपन में कमी, बहतर तेल दाब तथा ज्वलनशीलता एक बार का उप्योग साल भर काम देता है